Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 7 मार्च तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। और इसके लिए यदि आप हमारा PDF कोर्स बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी अगर आपका डाउट हो हमारे PDF कोर्स से संबंधित तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 5 मार्च को पढ़े गए Current Affairs क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। तमिलनाडु ने स्टूडेंट्स के लिए नान मुदलवन स्कीम इसको लॉन्च किया है। विराट कोहली उन इंडियन क्रिकेटर्स की लिस्ट में शामिल हो गए हैं जिन्होंने कम से कम 100 टेस्ट मैचेस खेले हैं। आपको बता दें, विराट कोहली ट्वेल्थ इंडियन प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने 100 टेस्ट मैच खेले हैं। इनसे पहले केवल 11 इंडियंस ही ऐसे हैं जिन्होंने टेस्ट मैच जो है 100 खेले, यानी कि 100 टेस्ट मैच कम से कम खेले हुए हैं। आपको जानना चाहिए 4 मार्च को नेशनल सेफ्टी या फिर सिक्योरिटी डे के रूप में मनाया जाता है। आईसीसी बैंक ने अपने इंस्टाबिज को इंटरऑपरेबल बनाया है। Central depository services India limited यानी कि सीडीएसएल, इसने जो है 6 करोड़ से ज़्यादा डीमैट्स अकाउंट खोल दिए हैं। Ministry of women and child development ने यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड यानी यूनिसेफ के साथ मिलकर नारी शक्ति वार्ता इसका आयोजन किया है। बात करें यदि हम 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की ओर कौन आ, कितना तेज़ी से अग्रसर है, कौन उनको पाने पाने में जो है काफ़ी आगे चल रहा है, तो उसमें भारत की रैंक जो है अगर हम पिछले साल की बात करें तो उसकी तुलना में 3 पायदान नीचे गिरी है। इस बार भारत की रैंक 120 है, पिछले साल 117 थी और फिनलैंड इसमें सबसे टॉप पोजीशन पर है। आपको जानना चाहिए फिल्म क्रिटिक और राइटर जयप्रकाश चौकसी, इनका निधन हो गया है। और इंडिया की first ambulance for street animals ये चेन्नई तमिलनाडु में लॉन्च हुई है। एलआईसी ने सुनील अग्रवाल को चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर अपॉइंट किया है। टाटा मोटर्स ने अपने अनुभव मोबाइल शोरूम को लॉन्च किया।
Union Minister for Fisheries, Animal Husbandry and Dairying Purushottam Rupala, इन्होंने सागर परिक्रमा इसको गुजरात के मांडवी से शुरू किया, इनोग्रेट किया। मेडागास्कर में साइक्लोन इमनाती ने काफ़ी तबाही मचाई है। मिथिलेश तिवारी, इन्होंने बुक लिखी है जिसका नाम है उड़ान एक मजदूर बच्चे की। साथ ही आपको जानना चाहिए दिल्ली पुलिस ने अनुभूति, जो कि एक Q R code based feedback system है, साथ ही रिफर्बिश्ड दिल्ली पुलिस वेबसाइट और ई चिट्ठा पोर्टल, इन तीनों ही सर्विसेज को लॉन्च किया है। चलिए अब देखते हैं 7 मार्च तक के सभी important current affairs. Which company has unveiled a new brand for electric vehicles which will be called Vida? किस कंपनी ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए एक नए ब्रांड का अनावरण किया है जिसे वीडा कहा जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है हीरो मोटोकॉर्प। तो देखिए जो हीरो मोटोकॉर्प है ये इंडिया की लार्जेस्ट टू व्हीलर मेकर है और इसने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए अपना एक नया ब्रांड आइडेंटिटी बनाया है जिसका नाम होगा वीडा। साथ ही आपको जानना चाहिए इसने 100 मिलियन यूएस डॉलर का ग्लोबल सस्टेनेबिलिटी फंड भी क्रिएट करने की अनाउंसमेंट की है। साथ ही आपको जानना चाहिए पवन मुंजल ये हीरो मोटोकॉर्प के चेयरमैन एंड सीईओ हैं। Who will be the next chairperson of the Telecom Disputes Settlement and Appellate Tribunal, यानी कि टी डी सेट। तो दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण का अगला अध्यक्ष कौन होगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है D N Patel. D N Patel का मतलब है धीरू भाई नरन भाई पटेल। ये दिल्ली हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस हैं और इनको अगला नेक्स्ट इनको जो है Telecom Dispute Settlement and Appellate Tribunal यानी कि टी डी सेट का चेयरपर्सन बनाया गया है अगले 4 साल के लिए। आपको बता दें 12 मार्च को ये रिटायर जो हो जाएंगे, उसके बाद ये अपने इस पोजीशन को संभालेंगे और ये जस्टिस शिवा कीर्ति सिंह इनको रिप्लेस करेंगे। Who has been appointed as CEO of Jet Airways? Jet Airways के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है संजीव कपूर। तो संजीव कपूर जेट एयरवेज के नए सीईओ होंगे, इस एयरलाइन को लीड करेंगे। आपको बता दें इससे पहले ये स्पाइस जेट के ऑपरेटिंग ऑफिसर रह चुके हैं और विस्तारा में chief strategy and commercial officer रह चुके हैं और हाल ही में इन्होंने ओबरॉय होटल्स के प्रेसिडेंट के रूप में रिज़ाइन किया है। Jan Aushadhi Diwas is celebrated on which day? Jan Aushadhi Diwas किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है 7 मार्च।
तो देखिए, pharmaceutical and medical devices bureau of India, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स के अंतर्गत आता है, तो ये 1 मार्च 2022 से 7 मार्च 2022 तक जन औषधि दिवस वीक मना रही है। और इसी के साथ आपको जानना चाहिए जो लास्ट डे है इस वीक का, यानी कि 7 मार्च, उसको ये जन औषधि दिवस के रूप में मनाएगी। और इस बार ये फोर्थ जन औषधि दिवस इसके द्वारा मनाया जा रहा है और इसका थीम है जन औषधि जन उपयोगी। आपको जानना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक टारगेट सेट किया है कि मार्च 2025 तक जो प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र हैं इनकी संख्या 10,500 कर दी जाएगी। देखिए, आपको जानना चाहिए जो ये प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र है, यहाँ पर जेनेरिक मेडिसिन्स दी जाती है। जेनेरिक मेडिसिन्स क्या होती हैं? देखिए, एक तो ब्रांड ब्रांडेड मेडिसिन होती हैं, वो काफ़ी महंगी आती है और उन पर पेटेंट वगैरह भी हासिल होते हैं। जेनरिक मेडिसिन का क्या होता है, एक तो थोड़ा सस्ती भी होती हैं और पेटेंट वगैरह का कोई इशू नहीं होता है, लेकिन जो इनकी स्ट्रेंथ है, जो इनकी कैपेबिलिटी है और जो इनका असर है वो ब्रांडेड मेडिसिन जितना ही होता है। तो ये जो है आपको मेडिकल स्टोर से मिल जाती है। साथ ही जो गवर्नमेंट के ये प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र है यहाँ पे भी मिल जाती है। तो जब सेम स्ट्रेंथ है और केमिकल कंपोजिशन भी लगभग सेम ही है तो क्यों ना यही खरीदी जाए, है ना, क्योंकि इनकी कॉस्ट भी कम होती है, कोई पेटेंट वगैरह का इशू नहीं रहता है। तो उनको बोलते हैं जेनेरिक मेडिसिन। बाकी आपको जानना चाहिए जो ये प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र हैं, इनको pharmaceutical and medical devices bureau of India इसके द्वारा देखा जाता है, यानी कि इसका कार्यान्वयन इसके पास ही है। और ये जो है pharmaceutical and medical device bureau of India, ये ministry of chemical and fertilisers के अंतर्गत आती है। तो यदि आपसे पूछा जाए कि जो ये जन औषधि वाली जो स्कीम है प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र, तो इसका कार्यभार किसके पास है, तो आप कह सकते हैं ministry of chemicals and fertilisers के अंतर्गत आने वाली pharmaceuticals and medical devices bureau of India के पास। बाकी अगर हम बात करें प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना की, तो इसको डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स द्वारा 2008 में लॉन्च किया था और तब इसका नाम था जन औषधि कैंपेन। उसके बाद 2015-16 में इसको फिर से रिवैम्प किया गया और प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के रूप में लॉन्च किया गया। Australian spin legend Shane Warne, who passed away aged 52, bowled what is popul- popularly known as the ball of the century in 1993 Ashes Test. Who was the batsman facing him? पूछ रहे हैं कि ऑस्ट्रेलियाई स्पिन दिग्गज शेन वॉर्न, जिनका बावन वर्ष की आयु में निधन हो गया, इन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे के एशेज टेस्ट में बॉल ऑफ द सेंचुरी के रूप में लोकप्रिय गेंदबाजी की थी। उनका सामना करने वाला बल्लेबाज कौन था? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है माइक गैटिंग।
देखिए, आप सभी जान गए होंगे कि ऑस्ट्रेलिया के लेग स्पिनर शेन वॉर्न, इनका बावन वर्ष की आयु में निधन हो गया है और थाईलैंड के को समुई में ये इनका शरीर जो है मृत मिला और कहा जा रहा है कि इनको काफ़ी मैसिव हार्ट अटैक पड़ा है। आपको बता दें, इन्होंने टेस्ट टेस्ट क्रिकेट में 708 विकेट्स लिए थे और वनडे मैचेस में दो सौ तिरानवे विकेट्स इन्होंने लिए थे। पहला अपना टेस्ट मैच इन्होंने उन्नीस सौ बयानवे यानी कि 1992 में खेला था और यदि हम टेस्ट और वनडे इंटरनेशनल की बात करें तो दोनों मिलाकर इन्होंने 1000 से ज़्यादा विकेट्स लिए हैं। साल 2007 जनवरी के महीने में इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले लिया था और उसी साल इन्होंने उसी महीने ऑस्ट्रेलिया को भी पाँच जीरो से एशेज सीरीज़ में हराया था। आपको जानना चाहिए, इनकी एक काफ़ी फेमस डिलीवरी थी जिसको बॉल ऑफ द सेंचुरी के नाम से जाना गया, जो कि इन्होंने 4 जून उन्नीस सौ तिरानवे को फेंकी थी और तब इनके सामने थे इंग्लिश क्रिकेटर माइक गैटिंग। तो ये काफ़ी शार्प इसने टर्न लिया था और इस बॉल को बोला गया बॉल ऑफ द सेंचुरी। आप जरूर देखिए, यदि आपने नहीं देखी है यूट्यूब पर टाइप कीजिएगा ball of the century Shane Warne तो आपको मिल जाएगा। इसी के साथ 12 साल बाद फिर उन्होंने एक डिलीवरी 2005 में जो है फेंकी, उसको बोला गया एजबेस्टन रिपर। तब इनके सामने थे इंग्लैंड के batsman Andre Strauss. Name the nuclear power plant the largest in Europe that was seized by Russian forces and set on fire following intense fighting with Ukraine. पूछ रहे हैं कि यूरोप के सबसे बड़े उस परमाणु ऊर्जा संयंत्र का नाम बताइए जिस पर रूसी सेना ने कब्जा कर लिया और यूक्रेन के साथ तीव्र लड़ाई के बाद आग लगा दी। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है जैपोरिजिया। जानेंगे इसके बारे में तो देखिए, जैपोरिजिया ये न्यूक्लियर प्लांट ये यूरोप का लार्जेस्ट न्यूक्लियर प्लांट है और ग्लोबली ओवरऑल यानी कि ये नाइन्थ लार्जेस्ट पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट है। तो देखिए, रशियन फोर्सेस ने यहाँ पर यूक्रेन के ज़ैपोरिजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट पर अटैक किया, जिससे कि काफ़ी पैनिक हो गया, पूरे वर्ल्ड जगत में काफ़ी पैनिक हो गया, क्योंकि न्यूक्लियर पावर प्लांट से यदि कुछ इस तरह की रेडिएशन निकलने लगी तो उसका प्रभाव जो है पूरे विश्व पर पड़ता है। खैर, ऐसा कोई हादसा नहीं हुआ और रशियन फोर्सेस ने इस प्लांट को सीज कर लिया। आपको बता दें, जो ये जैपोरिजिया है ये साउथ ईस्टर्न यूक्रेन में एक सिटी है और नेपर जो यहाँ पर ये रिवर है इसके बैंक पर लोकेटेड है। Former chief of the Indian Army General S F Rodrigues who passed away recently also served as the governor of which state? पूछ रहे हैं कि भारतीय सेना के पूर्व प्रमुख जनरल एस एफ रोड्रिग्स सेवानिवृत्त, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ने किस राज्य के राज्यपाल के रूप में भी कार्य किया था? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है पंजाब।
तो देखिए जनरल सुनीत फ्रांसिस रोड्रिक्स, तो साल 1933 में इनका जन्म हुआ था और 4 मार्च 2022 को इनका निधन हो गया। इंडियन आर्मी ऑफिसर थे और इंडियन आर्मी के आर्मी स्टाफ इसके ये चीफ रहे, यानी कि chief of the army staff of Indian army रहे 1990 से 1993 के बीच में। साथ ही 2004 से 2010 के बीच में ये पंजाब के गवर्नर भी रहे, 26वें गवर्नर। इसी के साथ ये चंडीगढ़ के 13वें एडमिनिस्ट्रेटर भी रहे। Legendary wicket keeper Rod Marsh who died recently played for which country? महान विकेट कीपर रॉड मार्श जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश के लिए खेले? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए रोडनी विलियम मार्श, तो इनका भी 4 मार्च को निधन हो गया। तो ये ऑस्ट्रेलिया के प्रोफेशनल क्रिकेटर थे और विकेट कीपर के रूप में ये खेला करते थे, विकेट कीपर बैट्समैन के रूप में, और 74 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। आपको बता दें इनके इन्होंने एक रिकॉर्ड सेट किया है कि 96 टेस्ट में इन्होंने 355 विकेट्स जो है, विकेट कीपिंग डिसमिसल्स इन्होंने किए हैं, यानी कि विकेट के पीछे जो इन्होंने कैच पकड़ा है या फिर स्टंप की हैं तो वो जो है 355 है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है 96 टेस्ट में। और इतने ही विकेट्स जो हैं इनके ऑस्ट्रेलियन टीम में डेनिस लिली ने भी लिए हैं। तो इन दोनों की पार्टनरशिप काफ़ी सराहना की जाती थी उस वक्त में, और क्योंकि इन दोनों के कॉम्बिनेशन ने ही 95 टेस्ट विकेट्स लिए हैं, यानी कि इन्होंने बॉल की है और इन्होंने जो है अपने यानी स्टंप से या फिर कैच वगैरह किया है, स्टंप तो नहीं कैच वगैरह किया है, ठीक है। तो 95 टेस्ट विकेट्स इन दोनों की जोड़ी ने लिए हैं। Honda Motor and which of the following have joined hands to develop and sell battery electric vehicles? Honda Motor और निम्नलिखित में से किसने बैटरी इलेक्ट्रिक वाहनों को विकसित करने और बेचने के लिए हाथ मिलाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है सोनी ग्रुप। तो जापान की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी आप सभी जानते हैं होंडा मोटर, इसने सोनी ग्रुप के साथ हाथ मिलाया है, जिसके तहत ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनको डेवलप करेंगे और बेचेंगे। तो जो होंडा है वो तो रिस्पॉन्सिबल रहेगा मैन्युफैक्चरिंग के लिए, और जो सोनी है वो मोबिलिटी सर्विस प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराएगा। Bharti AXA Life Insurance has roped in which actress as brand ambassador? Bharti AXA Life Insurance ने किस अभिनेत्री को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है विद्या बालन। तो actress Vidya Balan Bharti AXA Life Insurance की ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त की गई हैं। Which airline is set to become first to use solar fuel? सौर ईंधन का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन कौन सी बनने वाली है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है स्विस।
तो देखिए स्विस फर्स्ट एयरलाइन बनेगा जो कि सोलर एविएशन फ्यूल को यूज़ करेगा अपनी फ़्लाइट्स को पावर प्रोवाइड कराने के लिए, और इसके लिए इसने स्विट्ज़रलैंड बेस्ड सिनहेलियन इस कंपनी के साथ जो है कोलेबोरेशन किया है, जिसके तहत ये sun to liquid solar kerosene use करेंगे। आपको बता दें जो ये स्विस एयरलाइन है ये लुफ्थांसा ग्रुप का ही एक पार्ट है। आपको जानना चाहिए स्विस इंटरनेशनल एयरलाइंस इसका हेडक्वार्टर्स बेसल स्विट्जरलैंड में है। India and which organization signed the host country agreement for the establishment of an area office and innovation center in New Delhi? Bharat और किस संगठन ने नई दिल्ली में एक क्षेत्रीय कार्यालय और नवाचार केंद्र की स्थापना के लिए मेजबान देश समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन यानी कि आईटीयू। तो देखिए जो आईटीयू है इसका एरिया ऑफिस और इनोवेशन सेंटर ये न्यू दिल्ली में डेवलप किया जाएगा, बनाया जाएगा। इसके लिए इंडिया और इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन यानी कि आईटीयू ने एक होस्ट कंट्री एग्रीमेंट साइन किया है। तो ये जो हो, जो ये सेंटर बनाया जाएगा इससे अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, ईरान, मालदीव्स, नेपाल, श्रीलंका और इंडिया, इन सभी देशों को जो है इनकी जो भी सहायता हो सकती है या फिर जो भी इनको सर्व करने वाली बात है वो इसी सेंटर से किया जाएगा। Host country agreement provides the legal and financial framework for establishment and operations of the area office. बाकी आपको जानना चाहिए जो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन यूनियन है ये यूनाइटेड नेशंस की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है for information and communication technologies और फिलहाल 193 कंट्रीज़ इसके मेंबर हैं। इसकी स्थापना 1865 में हुई थी। हेडक्वार्टर्स जिनेवा स्विट्जरलैंड में। हेडक्वार्टर्स कई बार पूछा जाता है इसका। Which IIT has developed a biodegradable nanoparticle to protect crops from disease? फसलों को बीमारी से बचाने के लिए किस आईआईटी ने एक बायोडिग्रेडेबल नैनोपार्टिकल विकसित किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है आईआईटी कानपुर। तो आईआईटी कानपुर के रिसर्चर्स ने एक बायोडिग्रेडेबल नैनोपार्टिकल बनाया है जो कि पेस्टिसाइड्स के अल्टरनेटिव में यूज़ किया जा सकता है, यानी कि पेस्टिसाइड्स के अलावा उसको यूज़ किया जा सकता है पेस्टिसाइड्स के बजाय, है ना। तो पेस्टिसाइड्स क्या होती हैं, नुकसान देती है, तो पेस्टिसाइड के बदले क्या है, हानिकारक होती है पेस्टिसाइड, तो उनके बदले इसको बायोडिग्रेडेबल नैनो पार्टिकल इसको जो है यूज़ किया जा सकता है, जिससे कि क्रॉप्स जो है बची रहेंगी, सुरक्षित रहेंगी। कोई भी बैक्टीरियल हो या फिर फंगल इन्फेक्शन हो उससे प्रोटेक्ट करेगी ये क्रॉप को। तो अगर ये यूज़ करना है तो पेस्टिसाइड्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस मटेरियल को नाम दिया गया है biodegradable carbonoid metabolite, bio D C M.
अच्छा, अगर हम आईआईटी से संबंधित न्यूज़ की बात करें तो हमने पढ़ा है कि आईआईटी मद्रास और एनआईओटी इन दोनों ने ही ओशियंस कॉन्फ्रेंस हाँ, जो है आयोजित की है। NIOT National Institute of Ocean Technology, ठीक है, तो इन दोनों ने ओशन कॉन्फ्रेंस आयोजित की है। साथ ही इंडिया यूएई में आईआईटी स्थापित करेगा और आपको जानना चाहिए आईआईटी रुड़की ने किसान मोबाइल इस तरह की एक ऐप लॉन्च की है। तो तीनों ही आईआईटी से संबंधित ये न्यूज़ है और काफ़ी महत्वपूर्ण है। Which of the following has become the first country to authorize use of a plant-based COVID-19 vaccine? निम्नलिखित में से कौन प्लांट आधारित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के उपयोग को अधिकृत करने वाला पहला देश बन गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है कनाडा। तो वर्ल्ड की first plant derived COVID nineteen vaccine इसको कनाडा द्वारा उपयोग करने के लिए अप्रूव कर दिया गया है अट्ठारह से चौंतीस साल के जो है एडल्ट्स के लिए। इसका नाम है कोविफेंस और इसको मेडिकेगो इसने ग्लैक्सो स्मिथ क्लाइन के साथ मिलकर डेवलप किया है। Who is the author of the book titled Planning Democracy, Modern India's Quest for Development? Planning Democracy, Modern India's Quest for Development नामक पुस्तक के लेखक हैं निखिल मेनन। तो निखिल मेनन ने ये बुक लिखी है, इंपॉर्टेंट रहेगी ये भी आपके लिए। Which of the following has signed an MOU with Indian Banks Association to collaborate on capacity building for financial creditors? निम्नलिखित में से किसने वित्तीय लेनदारों के लिए क्षमता निर्माण पर सहयोग करने के लिए भारतीय बैंक संघ के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है आईबीबीआई, यानी कि Insolvency and Bankruptcy Board of India. जानेंगे इसके बारे में तो इंसॉल्वेंसी रेगुलेटर है, आप सभी जानते हैं Insolvency and Bankruptcy Board of India. इसने इंडियन बैंक्स एसोसिएशन इसके साथ एक एमओयू साइन किया है जिसके तहत ये इंसॉल्वेंसी, बैंक्रप्सी और इससे संबंधित सब्जेक्ट पर जो है आ, मतलब आपसी सहयोग करेंगे। Capacity building for financial creditors, ठीक है, आपसी सहयोग करेंगे या फिर जो भी कोई इस तरह का मैटर आता है इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी से संबंधित तो उसको मिलकर जो है उस पर डिस्कस करेंगे। बाकी आपको जानना चाहिए ये एमओयू किसकी प्रेजेंस में साइन हुआ, तो जो आईबीबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं अमित प्रधान और आईबीए यानी इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं सुनील मेहता, इनकी उपस्थिति में इसको साइन किया गया है। आपको जानना चाहिए फर्स्ट अक्टूबर 2016, एक अक्टूबर 2016 को Insolvency and Bankruptcy Board of India establish किया गया था under Insolvency and Bankruptcy Code 2016 और फिलहाल इसके चेयरमैन हैं रवि मित्तल।
अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. How many Ramsar sites are there in India? 49। Which state is going to host the Defence Expo 2022? Gandhinagar, Gujarat. तो अब तो इसको पोस्टपोन कर दिया है, ये याद रखिएगा, डिफेंस एक्सपो इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। India's core sector growth was at 3.7% in January this year. Which state observes the cattle festival Pashuvula Panduga? Answer is Andhra Pradesh. Aroma mission, जिसे आप लेवेंडर या फिर पर्पल रिवॉल्यूशन भी बोलते हैं, is related to cultivation of what type of crop? Answer is aromatic crops. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। Arjun subdues Pranav climbs to the top. तो ये हेडिंग है, इसमें हमारा जो शब्द है ये है सबड्यू। तो सबड्यू का मतलब होता है या फिर किसी चीज़ को नियंत्रण में लाना, अपने अधीन करना। तो यहाँ पर चेस की बात हो रही है, तो अधीन में तो नहीं किया होगा, ना ही अपने नियंत्रण में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, किसी को हराना, हराने के लिए याद ये जो है शब्द यूज़ किया है। जब English को थोड़ा और स्टैंडर्ड देना हो तब इस तरह के यूज़ शब्द जो है लाए जाते हैं, वरना यहाँ पर सिंपली डिफीट भी लिख सकते थे, है ना। तो सबड्यू लिखा है यानी कि थोड़ा स्टैंडर्ड लाया गया है। तो क्या है, अर्जुन ने प्रणव को हराया और जो है चौथी पोजीशन पर पहुंच गए हैं, फोर्थ पोजीशन पर पहुंच गए हैं। तो सबड्यू का मतलब क्या है, किसी को हराना या फिर नियंत्रण में लाना। चलिए इससे संबंधित इसी एक और एग्जांपल देखेंगे। देखिए पहले इसका मतलब और देख लीजिए, to reduce the force of something और to prevent something from existing और डेवलपिंग। तो किसी का जो बल है उसको कम कर देना। अब यहाँ पर देखिए आप ये वाला example, the fire burned for eight hours before the fire crews could subdue it. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो आग है वो आठ घंटे तक जो है जलती रही, है ना, और उसके बाद जो है फायर क्रू ने उसको सबड्यू किया, यानी कि उसको नियंत्रण में किया, है ना, आग पर नियंत्रण पाया। तो आठ घंटे तक चलती रही, उसके बाद फिर फायर क्रू ने जो है उस पर नियंत्रण पाया, सबड्यू किया उसको। BMC polls, Narayan Rane versus Shiv Sena saga is far from over. तो यहाँ पर हमारा जो शब्द है यह है सागा। देखिए सागा का मतलब होता है कोई इवेंट चला रहा है, कोई ड्रामा टाइप चला रहा है जिसमें कि बार बार कोई ना कोई कड़ी जुड़ जाती है। जैसे आपने अभी देखा कि ये फ़ोन पे और अश्नीर ग्रोवर की जो पूरी सीरीज़ चल रही थी, इसमें इसको आप सागा बोल सकते हैं, ठीक है। और कई तरह की चीज़ें होती हैं। देखिए जो ये नारायण राणे हैं, ये सबसे पहले शिवसेना में थे, फिर ये कांग्रेस में आए, फिर अब ये बीजेपी में आए हैं। तो शिवसेना के साथ जो है ना इनकी तलखी थोड़ा चलती रहती है, इधर से भी बयानबाजी चलती है, उधर से भी बयानबाजी चलती है। तो यही इस कहने का मतलब है कि बीएमसी पोल्स, फिर Narayan Rane versus Shiv Sena saga is far from over, यानी कि इन दोनों का जो ये पूरा ड्रामा चल रहा है ना, ये फार फ्रॉम ओवर है, यानी कि ओवर होने से काफ़ी दूर है। अभी ये ख़त्म नहीं हो रहा है, ख़त्म होते हुए दिख भी नहीं रहा है, जो इनका ये पूरा मुद्दा चलता रहता है।
तो इसका मतलब ये है, ये उन पर छींटाकशी करते हैं, शिवसेना वाले इन पे करते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, a long complicated series of related usually negative events. तो कोई सीरीज़ है जिसमें कि निगेटिव इवेंट्स चलते जा रहे हैं, तो इन दोनों के ये इवेंट्स चलते जा रहे हैं, एक तरह की सीरीज़ ही चलती जाती है जब से इन्होंने शिवसेना छोड़ी है। जैसे आप ये देख सकते हैं, it was just another episode in the ongoing saga of their marriage problems. मान लीजिए कोई कपल है, उनमें लड़ाई हुई है, तो एक पड़ोसी क्या कह रहा है कि it was just another episode in the ongoing saga of their marriage problem, कि जो उनकी शादी में जो, जो दिक्कतें चल रही है ना, ये भी बस एक उसी का ही एक और पार्ट है जो आज इनमें लड़ाई हो रही है। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। चलिए अब देखते हैं आज के assignment questions. Which country has recently launched Maitri Scholars Program? Which city set Guinness record by lighting over 11.7 lakh oil lamps on Mahashivratri? Name the co-founder of BharatPe who resigned as managing director and a director on the company's board. Who will be the first country outside of India to adopt Unified Payments Interface or UPI? The Directorate General of Foreign Trade who recently prohibited drone import comes under which ministry? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.